नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे इस YouTube channel DTH tricks world में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम DD Free Dish को लेकर बात करेंगे। दोस्तों होता क्या है कि कई बार जब हम हमारे सेट टॉप बॉक्स को ऑटो स्कैन करते हैं तो हमें दोस्तों टीवी स्क्रीन पे एक प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है और ये प्रॉब्लम आती है दोस्तों no program found के रूप में। तो दोस्तों ये प्रॉब्लम हमें ऑटो स्कैन करने पर आती है और दोस्तों ये प्रॉब्लम हमें दूसरी बार तब आती है जब हम दोस्तों कोई नई टीपी अपने सेट टॉप बॉक्स में ऐड करते हैं, ऐड न्यू प्रोग्राम में जाके। जैसे कि मैं यहाँ पर देखिए DD Free Dish की फ्रिक्वेंसी यहाँ पे ऐड कर रहा हूँ और ऐड करने के बाद में दोस्तों हम यहाँ पे स्कैन करने के लिए जैसे ही इस पर ओके दबाते हैं, ओके दबाने के बाद में दोस्तों हमें सेम प्रॉब्लम यहाँ पे दिखाई देती है no program found की। तो आज की इस वीडियो में बताऊँगा कि दोस्तों आपको अपने टीवी स्क्रीन पर ये no program found की प्रॉब्लम क्यों आती है और कैसे आप इसे Solve कर सकते हैं। तो इसकी कंप्लीट जानकारी पाने के लिए आपको ये वीडियो शुरू से लेकर अंत तक देखना होगा, तभी आपको दोस्तों इस वीडियो में पूरी जानकारी मिल पाएगी। और वीडियो की शुरुआत करने से पहले मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया लाइक कर दीजिए। अगर आप हमारे इस यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को दबा के ऑल पर क्लिक कर दीजिए। तो यहाँ पर दोस्तों जो no program found की प्रॉब्लम है वो हमें तब आती है जब दोस्तों हमारे सेट टॉप बॉक्स में सिग्नल नहीं आ रहा होता है। और दोस्तों सिग्नल तब नहीं आता जब हमारा डिश एंटीना हिल जाता है या दोस्तों एल एन बी ख़राब हो जाती है या वायर ख़राब हो जाता है, तब दोस्तों हम अपने सेट टॉप बॉक्स को ऑटो स्कैन करते हैं या कोई नई टीवी डालकर सर्च करते हैं तो दोस्तों हमें no program found की प्रॉब्लम देखने को मिल जाती है। और दोस्तों आप में से बहुत से लोगों को ये प्रॉब्लम भी आती है, तो यहाँ पे मैं बताने वाला हूँ कि किस तरह से आप इसे Solve कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आपको अपने डिस्क के वायर को और एलएनबी को चेक कर लेना है। एलएनबी ख़राब नहीं होनी चाहिए और डिस्क का वायर कहीं से टूटा हुआ नहीं होना चाहिए। अगर दोस्तों आपके एलएनबी सही होगी और डिस्क का वायर सही होगा तो आपके सेट टॉप बॉक्स में दोस्तों सिग्नल इंटेंसिटी और सिग्नल क्वालिटी कुछ इस तरीके से दिखाई देगी, जैसा कि आपको यहाँ पे टीवी स्क्रीन पे दिखाई दे रही है। तो देखते हैं दोस्तों मेरे डिस्क का वायर भी सही है और जो एलएनबी है वो भी सही है। तो देखते हैं। अब दोस्तों आपको करना क्या है, आपको जो ये DD Free Dish की स्ट्रॉन्ग फ्रीक्वेंसी दिखाई दे रही है सामने स्क्रीन पे, इस पर आपको दोस्तों डिश सेट करके सिग्नल लाना होगा और उसके बाद में दोस्तों आपके सेट टॉप बॉक्स में no program found की प्रॉब्लम Solve हो जाएगी। तो चलते हैं दोस्तों डिश की तरफ और मैं आपको दोस्तों डिश सेट करके बता देता हूँ, तो ध्यान से देखिए वीडियो को। तो दोस्तों हम डिश की तरफ आ चुके हैं और मैं आपको इसी डिश पे DD Free Dish सेट करके बताऊँगा। तो DD Free Dish सेट करने से पहले दोस्तों आपको अपने डिश का स्क्यू एंगल है एलएनबी का, वो सही ढंग से रखना होगा। तो ये देखते हैं दोस्तों, इसे एलएनबी बोलते हैं। बहुत से लोग क्या करते हैं, एलएनबी का स्क्यू एंगल सही ढंग से नहीं रखते, उसी कारण से उनको सिग्नल नहीं मिलता। तो एलएनबी का स्क्यू एंगल सही ढंग से रखना होगा। बहुत से लोग क्या करते हैं, एलएनबी को कुछ इस तरह से रख देते हैं, कुछ इस तरह से रख देते हैं, इसी कारण से उनको सिग्नल नहीं मिलता। तो एलएनबी का सही स्क्यू एंगल दोस्तों कुछ इस तरह से रहता है, मैं आपको बता देता हूँ। तो इस तरह से आपको एलएनबी का स्क्यू एंगल रखना है दोस्तों, माइनस पच्चीस के करीब ये रहता है। तो देखते हैं इस तरह से आप एलएनबी का स्क्यू एंगल रखेंगे तो आपको बहुत ही आसानी से सिग्नल मिल जाएगा इसका। और इसके बाद में आपको करना क्या है दोस्तों, जो ये डिस्क के पीछे बोल्ट है ये, इनको आपको ढीला कर लेना ताकि आप अपनी डिस्क को अप डाउन और लेफ्ट राइट कर सकें। और यहाँ पर देखिए मैं आपको फ्रिक्वेंसी बता देता हूँ। तो यहाँ पर देखते हैं मैंने dd free dish की फ्रिक्वेंसी डाली हुई है। एल एन फ्रिक्वेंसी है दोस्तों जीरो सत्तानवे पचास, जीरो सत्तानवे पचास। ट्रांस फ्रिक्वेंसी या टीपी फ्रिक्वेंसी है ग्यारह पाँच सौ पचास, सिंबल रेट रहेगी उनतीस पाँच सौ, पोलरिटी वर्टिकल रहेगी। तो इस पर दोस्तों आपको सबसे ज़्यादा सिग्नल लाना है और जब आपके सबसे ज़्यादा सिग्नल आ जाएगा तो दोस्तों आपके dd free dish भी सेट हो जाएगी। तो अब देखिए मैं आपको यहाँ पर सेट करके बता देता हूँ। तो दोस्तों आपको करना क्या है, डिस्क के पीछे खड़े होकर डिस्क को घुमाना है, आगे खड़े होकर नहीं घुमाना है। आपको करना क्या है, देखिए इस तरफ सूरज उगता है। अब आपको करना क्या है, इस तरफ डिस्क को घुमाना है, इस तरफ सूरज उगता है और इस तरफ आपको डिस्क को घुमाना है और अप डाउन करना है। तो देखिए मैं इस तरफ घुमा रहा हूँ और डिस्क को अप डाउन करूँगा। तो यहाँ पे मेरे को सिग्नल मिल रहा है, हल्का हल्का सिग्नल मिल रहा है। आपको दोस्तों जितना ज़्यादा हो सके उतना सिग्नल लाना है अपने सेट टॉप बॉक्स में डिस्क को एडजस्ट करके। तो मैं यहाँ पे इसे एडजस्ट करूँगा, जहाँ पे मेरे को सबसे ज़्यादा सिग्नल मिलेगा वहाँ पे मैं इसे एडजस्ट कर दूँगा। तो थोड़ा बहुत मैं इसे एडजस्ट कर लेता हूँ ताकि मैं सबसे ज़्यादा सिग्नल यहाँ पे ला सकूँ। आपको भी दोस्तों कुछ इसी तरीके से एडजस्ट करना है ताकि आपको सबसे ज़्यादा सिग्नल मिल सके। तो यहाँ पर दोस्तों मुझे सबसे ज़्यादा सिग्नल मिल रहा है, ये देख सकते हैं यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा सत्तासी अठासी परसेंट यहाँ पे सिग्नल मिल रहा है। तो देख सकते हैं दोस्तों हमारी जो dd free dish है वो बहुत ही आसानी से सेट हो चुकी है। दोस्तों आप वीडियो के नीचे कमेंट करके बताइए कि आपके सेट टॉप बॉक्स में कितना सिग्नल आता है। तो देख सकते हैं दोस्तों जो हमारी ये डिश है वो dd free dish पे सेट हो चुकी है। और इसके बाद में दोस्तों आपको जो ये वाले बोल्ट है इनको आपको टाइट कर देना है, ये वाले और ये वाले इनको टाइट कर देना है। तो देखते हैं जो हमने ये डिश सेट की है वो dd free dish पे है। और देख सकते हैं दोस्तों आप भी बहुत ही आसानी से अपने dd free dish सेट कर सकते हैं। आपको एल एन बी का एस क्यू एंगल सही ढंग से रखना होगा और दोस्तों डिस्क को सही डायरेक्शन में घुमाना होगा। उसके बाद में दोस्तों आप भी अपनी डिस्क को dd free dish पे सेट कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। तो चलते हैं दोस्तों अब नीचे और मैं आपको टीवी स्क्रीन पे बता देता हूँ कि आगे आपको क्या करना है ताकि आप इसमें चैनल रिसीव कर पाएँ। तो ध्यान से देखिए वीडियो।
तो देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे सिग्नल आ चुका है और जब दोस्तों आपके सेट बॉक्स में सिग्नल आ जाए तो आप उसे स्कैन कीजिए। स्कैन करने के बाद में आप चैनल भी रिसीव कर पाएंगे। अगर दोस्तों आपके सेट बॉक्स में फ्रिक्वेंसियों पे सिग्नल ही नहीं आएगा तो दोस्तों आपके no program found की प्रॉब्लम आती ही रहेगी। तो देख सकते हैं यहाँ पे सिग्नल आ रहा है। अब दोस्तों यहाँ पे सिग्नल आ चुका है तो मैं यहाँ पे बता देता हूँ आपको करना क्या है। आपको दोस्तों यहाँ पे ओके दबा देना है। जैसे ही आप दोस्तों रिमोट से ओके दबाएंगे तो आपके इस फ्रिक्वेंसी के चैनल यहाँ पे स्कैन हो जाएंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पे ओके दबा दिया और देखिए इस फ्रिक्वेंसी के सोलह चैनल आ चुके हैं। दोस्तों आप अपने सेट टॉप बॉक्स को ऑटो स्कैन भी कर सकते हैं। मैं आपको यहाँ पे ऑटो स्कैन करके बता देता हूँ, लेकिन ऑटो स्कैन करने से पहले दोस्तों यहाँ पे जो चैनल आए थे उनको मैं पहले यहाँ पे डिलीट कर लेता हूँ। तो एडिट प्रोग्राम में जाऊँगा, डिलीट ऑल कर दूंगा। तो यहाँ पे देखिए चैनल डिलीट हो चुके हैं। अब यहाँ पे ऑटो स्कैन में जाना है। ऑटो स्कैन में जाने के बाद दोस्तों एल एन फ्रिक्वेंसी आपको जीरो सत्तानवे पचास, जीरो सत्तानवे पचास रखनी है और यहाँ पे रिमोट से ओके दबा देना है। जैसे आप ओके दबाएंगे आपका सेट टॉप बॉक्स ऑटो स्कैन होना चालू हो जाएगा और इसमें देखिए चैनल भी आने लग जाएंगे।
तो दोस्तों ये बात ध्यान रखिए कि आपकी डिश सही ढंग से सेट होनी चाहिए, तभी आप चैनल रिसीव कर पाएंगे। तो देखते हैं यहाँ पे 149 चैनल आ चुके हैं। तो अब मैं दोस्तों आपको ये चैनल चला के भी बता देता हूँ। दोस्तों मैंने यहाँ पे ब्लर ज़रूर किया है ताकि कॉपीराइट इशू ना हो। बाकी आप देखते हैं बैकग्राउंड में चैनल चल रहे हैं। तो देखते हैं ये सारे के सारे चैनल आपको मिल जाएंगे। जी अनमोल मिल जाएगा, ढिंचक मिल जाएगा और यहाँ पे दंगल आपको मिल जाएगा, स्टार उत्सव मिल जाएगा, बी फॉर यू कड़क मिल जाएगा, कलर से रिश्ते मिल जाता है, रिश्ते सिनेप्लेक्स, सोनीपल, जी अनमोल सिनेमा। जो दोस्तों करंटली DD Free Dish पे चैनल मौजूद रहते हैं वो सारे के सारे चैनल आपको मिल जाएंगे यहाँ पर, और वो भी दोस्तों बिल्कुल फ्री में। तो देखते हैं यहाँ पे मैंने आपको पूरा तरीका बता दिया है कि किस तरह से आपको दोस्तों अपने डिश को सही ढंग से सेट करना है। अगर दोस्तों आप डिश सेट कर लेंगे सही ढंग से और उसके बाद में ऑटो स्कैन करेंगे अपने सेट बॉक्स को, तो दोस्तों आपको no program found की प्रॉब्लम नहीं आएगी। और दोस्तों अब मैं ये जानना चाहता हूँ कि आपके सेट बॉक्स में कितना परसेंट आपको सिग्नल मिल रहा है। मेरे सेट बॉक्स में दोस्तों मुझे यहाँ पर 88, 89% तक सिग्नल मिल रहा है, जो कि आप यहाँ पे स्क्रीन पे देखते हैं। अब आप नीचे दोस्तों कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए कि आपके सेट बॉक्स में आपको कितना परसेंट सिग्नल मिल रहा है। तो दोस्तों कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कि कितना परसेंट आपको सिग्नल मिलता है। तो दोस्तों मैंने आपको इस वीडियो में बता दिया कि किस तरह से आप no program found की प्रॉब्लम को Solve कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको इस वीडियो में पूरी जानकारी मिल गई होगी। अगर दोस्तों आप मेरे द्वारा दी गई जानकारी संतुष्ट है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। अगर आप हमारे इस यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को दबा के ऑल पर क्लिक कर दिए ताकि आप हमारी आने वाली सभी इंटरेस्टिंग वीडियो सबसे पहले अपने मोबाइल पर देख पाएँ। तो मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।